प्रश्नावली आठ दशमलव एक के पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो में हमने अभी तक प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या सात तक के प्रश्नों को हल किया है। आज हम प्रश्न संख्या आठ से लेकर प्रश्न संख्या ग्यारह तक के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या आठ, किसी कक्षा में बालक और बालिकाओं की संख्याओं का अनुपात सात अनुपात चार है। यदि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से 18 अधिक है तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं? आइए इसे हल करते हैं। तो सबसे पहले जैसा हम करते हैं, मान लेते हैं, मान लिया कि बालकों की संख्या, पहले बालकों का दिया हुआ है इसलिए बालकों की संख्या, तो ये हम मान लेते हैं सेवन एक्स, चूंकि सात अनुपात चार है तो ये सेवन एक्स। तो बालिकाओं की संख्या क्या हो जाएगी? बालिकाओं की संख्या ये फोर एक्स। अब प्रश्न से, प्रश्न में कह रहा है कि बालकों की संख्या बालिकाओं की संख्या से 18 अधिक है, अर्थात इस बालक की संख्या से हम बालिका की संख्या घटा दें तो आना चाहिए कितना? 18, आ, या ये three x equal to eighteen. इस समीकरण के दोनों ओर हम तीन से भाग दे देते हैं, तो थ्री एक्स बाई थ्री और ये एटीन बाई थ्री, तो हमारा आ गया x का मान छह, अर्थात बालकों की संख्या, इसलिए बालकों की संख्या ये हमने सेवन एक्स माना था तो ये सेवन और x का मान है छह, तो ये हो गया फोर्टी टू। और बालिकाओं की संख्या, बालिकाओं की संख्या तो ये हो गया फोर इंटू ये x का मान छह यानी चौबीस। इसलिए कुल विद्यार्थियों की संख्या, आ, ये बालकों की संख्या जोड़ बालिकाओं की संख्या, तो ये हो गया चार और दो छः और ये चार और दो छः यानी छियासठ। प्रश्न संख्या नौ, रीमा और सीमा की वर्तमान आयु का अनुपात पांच अनुपात सात है। चार वर्ष बाद दोनों की आयु का योग बत्तीस हो जाएगा, तो दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं इनकी उम्र, जो वर्तमान उम्र है, मान लिया कि रीमा की वर्तमान उम्र, तो ये हो जाएगा हमारा फाइव एक्स और सीमा की वर्तमान आयु ये सेवन एक्स। अब चार वर्ष बाद दोनों की आयु, तो आइए ये भी चार वर्ष बाद क्या होगी, चार वर्ष बाद ये रीमा की आयु ये कितनी हो जाएगी, फाइव एक्स प्लस फोर, और चार वर्ष बाद ही आ, सीमा की आयु हो जाएगी सेवन एक्स प्लस फोर। अब प्रश्न में क्या कहता है कि चार वर्ष बाद दोनों की आयु का योग बत्तीस हो जाएगा, तो आइए जोड़ देते हैं दोनों की आयु। तो चार वर्ष बाद इसकी आयु है फाइव एक्स प्लस फोर और सीमा की है सेवन एक्स प्लस फोर, तो ये हो जा रही है बत्तीस। तो ये five x plus seven x ये ट्वेल्व एक्स हो गया और प्लस ये चार और चार आठ हो गया, इसकल टू बत्तीस। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम आठ घटा देते हैं, क्योंकि इस आठ को हमें कैंसिल करना है। तो twelve x plus eight minus eight is equal to thirty two minus eight. तो यहां देख रही है प्लस एट और माइनस एट ये कैंसिल हो गया, तो हमारा यहां आ गया twelve x is equal to twenty four. अब हम इस समीकरण के दोनों ओर बारह से भाग दे दे रहे हैं, तो ये ट्वेल्व एक्स बाई ट्वेल्व और ये ट्वेंटी फोर बाई ट्वेल्व, तो हमारा x का मान आ गया टू। इसलिए रीमा की वर्तमान आयु ये हो गई फाइव इंटू एक्स था तो टू, यानी दस वर्ष। और सीमा की वर्तमान आयु ये था सेवन एक्स यानी सेवन इंटू टू, अर्थात फोर्टीन, चौदह वर्ष। प्रश्न संख्या दस, रहीम के पिताजी की उम्र रहीम की आयु की छह गुनी है। यदि रहीम के पिता रहीम से 35 वर्ष बड़े हैं तो दोनों की उम्र ज्ञात कीजिए। तो हम लोग जानते हैं कि इस तरह के प्रश्न में जो जिसकी उम्र छोटी होती है उसे ही हम मानते हैं। तो यहाँ छोटी उम्र होगी रहीम की, इसलिए मान लिया कि रहीम की उम्र आ, ये x equal to x वर्ष, तो रहीम के पिता की उम्र क्या होगी? रहीम के पिता की उम्र ये छह गुनी है यानी सिक्स एक्स। और प्रश्न से रहीम के पिता रहीम से 35 वर्ष बड़े हैं, अर्थात ये रहीम के पिता की उम्र, अगर हम इससे रहीम की उम्र घटा दें तो आना चाहिए कितना? 35 वर्ष, अर्थात 5x equal to thirty five. अब दोनों ओर 5 से डिवाइड करेंगे तो ये 5x by five और ये थर्टी फाइव बाई फाइव, तो हमारा x का मान आ गया सेवन। इसलिए रहीम की उम्र चूँकि x थी यानी सात वर्ष, और रहीम के पिता की उम्र यह था सिक्स एक्स यानी छह गुना सात यानी बयालीस वर्ष। प्रश्न संख्या ग्यारह, राहुल के पिता की वर्तमान आयु राहुल के वर्तमान आयु की तिगुनी है। पाँच वर्ष के बाद दोनों की आयु का योग अंठावन वर्ष हो जाता है। राहुल के पिता की वर्तमान आयु क्या है? आइए इसे हल करते हैं।
मान लिया कि राहुल की वर्तमान आयु यह है x, तो राहुल के पिता की वर्तमान आयु ये तिगुनी है राहुल की उम्र के, तो ये हो गया थ्री एक्स। अब पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद आ, राहुल की आयु तो ये कितनी हो जाएगी? अभी वर्तमान में x है तो पांच साल बाद इसमें पांच जुड़ जाएगा, यानी x plus five. ठीक इसी तरह से आ, राहुल के पिता की आयु ये भी वैसे ही पांच जुड़ जाएगा, थ्री एक्स प्लस फाइव। प्रश्न से यह कहता है कि पांच वर्ष के बाद दोनों की आयु का योग अंठावन वर्ष हो जाता है, तो हम लोग जोड़ देते हैं उसकी जो भविष्य की पांच वर्ष बाद की आयु है, तो x plus five plus three x plus five is equal to fifty eight. X plus three x ये हो गया फोर एक्स और ये पांच और पांच हो गया दस is equal to fifty eight. अब इस समीकरण के दोनों ओर हम दस घटा देते हैं, तो four x plus ten minus ten is equal to fifty eight minus ten, तो ये प्लस टेन और ये माइनस टेन कैंसिल हो गया, तो ये फोर एक्स is equal to आ गया फोर्टी एट। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम चार से भाग दे दे रहे हैं, तो four x by four is equal to forty eight by four, तो ये आ गया हमें एक्स is equal to twelve. तो यहां सिर्फ हमें राहुल के पिता की वर्तमान आयु निकालनी है, आ, तो इसलिए राहुल के पिता की वर्तमान आयु ये थी थ्री एक्स और x का मान हमारा ट्वेल्व आया है, तो ये थ्री इंटू ट्वेल्व यानी छत्तीस वर्ष।